हॅलो बच्चो, कैसे हो आप लोग? नमस्कार विद्यार्थी मित्र आणि मैत्रिणींनो, PWच्या या अमेझिंग प्लॅटफॉर्ममध्ये तुमचं सगळ्यात पहिल्यांदा मनापासून खूप स्वागत आहे. मी आपली केमिस्ट्री टीचर डॉक्टर पल्लवी कुलकर्णी. आज मी तुमच्यासाठी अजून एक ट्रिक घेऊन आलेली आहे for the modern periodic table. या चॅप्टरमधला सगळ्यात जास्त वेळा विचारला जाणारा क्वेश्चन असतो, find out the position of following element in the periodic table. Position म्हणजे काय फाइंड आउट करायचं असतं? दोन गोष्टी, एक तर आहे पिरियड नंबर, दुसरा आहे ग्रुप नंबर. पिरियड नंबर आणि ग्रुप नंबर कसा शोधायचा याची एक साधी सरळ ट्रिक मी तुम्हाला सांगणार आहे. सग-, सगळ्यात आधी बघूया पिरियड नंबरसाठी पिरियड नंबर फाइंड आउट कसा करायचा. तर पिरियड नंबर म्हणजेच शेल नंबर असतो. शेल नंबर म्हणजेच ज्या शेलमध्ये त्याचा आउटर मोस्ट, एखाद्या एलिमेंटचा आउटर मोस्ट इलेक्-, इलेक्ट्रॉन प्रेझेंट असतो त्या शेलचा नंबर म्हणजेच पिरियड नंबर असतो. त्याचं तुम्हाला मी एक्झाम्पल देते. एक्झाम्पल आहे सोडियम. सोडियमचा सिम्बॉल आहे एन ए. सोडियमचं क्लासिफिकेशन जे तुम्ही स्कूलमध्ये क्लास टेनमध्ये शिकलाय ते साधं सिंपल डिस्ट्रीब्युशन ऑफ इलेक्ट्रॉन काय येतं? ॲटॉमिक नंबर इलेवन आहे सोडियमचा, झेड इज इलेवन, आणि इलेक्ट्रॉन कॉन्फिगरेशन तुम्ही काय लिहिता? Two comma eight comma one, right? Two comma eight comma one याच्यामध्ये आपल्याला माहिती आहे की two electrons are present in the first shell, shell number ज्याला आपण के म्हणतो. Eight electrons are present in the L shell आणि one is present in the M shell. म्हणजे ह्या केसमध्ये किती शेल प्रेझेंट आहेत, किती हाऊसेस प्रेझेंट आहेत? तीन हाऊसेस, तीन शेल प्रेझेंट आहेत. म्हणून आपण ह्याला शेल नंबर, ह्याचा पिरियड नंबर काय म्हणतो? ह्याचा period number is equal to, period number is equal to three, बरोबर? Sodium is present in the period number three. त्याचप्रमाणे अजून एक एक्झाम्पल बघूया. ते एक्झाम्पल आहे कॅल्शियमचं. आता कॅल्शियमचा ॲटॉमिक नंबर आहे ट्वेंटी, राईट? कॅल्शियमचा atomic number Z is equal to twenty for calcium. आता त्याचं डिस्ट्रीब्युशन काय झालं? साधं सरळ डिस्ट्रीब्युशन करायचंय, डिटेल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशनची सुद्धा गरज नाही. Two comma eight comma eight comma two, this is the electron distribution for calcium. आता इथे तुम्ही बघू शकता किती पिरियड्स आहेत, वन टू थ्री अँड फोर. किती शेल्स आहेत कॅल्शियममध्ये? वन टू थ्री अँड फोर, म्हणून याचा पिरियड नंबर आहे four. Calcium is present in the fourth period. ही झाली सिंपल साधी सरळ trick to find out the period number. Period नंबरची ही जी ट्रिक आहे that is applicable to all elements in the periodic table. सगळ्या एलिमेंटसाठी हीच ट्रिक वापरायची आहे, ठीक आहे. आता जाऊया ग्रुप नंबरकडे. ग्रुप नंबरसाठी वेगळ्या वेगळ्या ट्रिक्स आहेत. There are different tricks for the different block in the periodic table.
उसका मतलब क्या है, अगर आप एस ब्लॉक की बात करो उसके लिए अलग ट्रिक है, पी ब्लॉक के लिए अलग, डी और एफ ब्लॉक के लिए अलग अलग ट्रिक है। वो क्या है हम लोग देखते हैं। सबसे पहले देखेंगे एस ब्लॉक के लिए trick. For S block, S block के लिए group number is equal to number of valence electrons, ठीक है, नंबर ऑफ वैलेंस इलेक्ट्रॉन ये हो गया एफ ब्लॉक का ट्रिक। सबसे पहले है मैग्नीशियम का एग्जाम्पल, ठीक है। अब मैग्नीशियम एम जी उसका सिंबल है, Z is equal to 12 for magnesium, right, Z 12 है। इसका इलेक्ट्रॉन डिस्ट्रीब्यूशन कैसे होगा, two comma eight comma two. No need to even write one S two, two S two, two P six, three S two, वो लिखने की भी जरूरत नहीं है, सिर्फ इतना लिख पाओगे तो भी मोर देन सफिशिएंट। इससे हम लोग निकाल पाएंगे उसका ग्रुप नंबर, राइट। तो देखो अभी इसमें आप देख सकते हैं वैलेंस शेल कौन सा है, ये वैलेंस शेल है, राइट, ये वैलेंस शेल है, लास्ट वाला शेल तो हम लोग वैलेंस शेल बोलते हैं। वैलेंस शेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स है, दो, राइट, वैलेंस शेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स है, दो। तो मैग्नीशियम का ग्रुप नंबर हो गया, मैग्नीशियम का ग्रुप नंबर हो गया 2, राइट, क्योंकि उसके लास्ट आउटर मोस्ट या फिर वैलेंस शेल में 2 इलेक्ट्रॉन्स है। अब देखते हैं दूसरा एग्जांपल लिथियम का। लिथियम एल आई उसका फॉर्मूला है, राइट, और उसका इलेक्ट्रॉन डिस्ट्रीब्यूशन क्या होगा, जेड उसका 3 है, राइट, तो इलेक्ट्रॉन डिस्ट्रीब्यूशन हो गया 2 प्लस 1, और उसके लास्ट शेल में एक ही इलेक्ट्रॉन है, तो लिथियम का ग्रुप नंबर बन गया 1, है ना। तो lithium belongs to group number 1 which is of alkali metals, magnesium belongs to group number 2 which is of alkaline earth metal. तो ग्रुप नंबर 1 और 2 के लिए आपको ये ट्रिक यूज करना है, जो कि एस ब्लॉक का ट्रिक है। एस ब्लॉक का कोई भी एलिमेंट अगर हो उसके लिए आपको यही ट्रिक यूज करना है, राइट। तो चलते हैं पी ब्लॉक की तरफ। अभी पी ब्लॉक के लिए क्या करना है, देखो पी ब्लॉक में जब भी एलिमेंट आता है तब उसमें क्या होता है, 10 इलेक्ट्रॉन्स एक्स्ट्रा आते हैं एस ब्लॉक के कंपैरिजन में। वो क्यों? क्योंकि एस और पी दोनों के मिला के एस के 2 और पी के, एस के 2 और पी के, अ, 6, ऐसा करके 2 एस और 1 पी, ऐसा करके six plus four ten extra electrons उसमें ऐड होते हैं at every P block element. तो उसके लिए क्या ट्रिक होगा, group number is equal to P block के लिए number of valence electrons plus 10, उसमें क्या करना है आपको, 10 ऐड करना है, राइट, सिंपली 10 ऐड करना है वैलेंस इलेक्ट्रॉन में। सबसे पहले कार्बन का एग्जांपल देखते हैं, जिसके लिए atomic number is 6, right, atomic number is 6। इसका इलेक्ट्रॉन कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है, two comma four, right, two comma four is the electron configuration for carbon. तो उसका ग्रुप नंबर क्या हो गया बच्चों, कार्बन का ग्रुप नंबर हो गया, जैसे कि लास्ट शेल में 4 इलेक्ट्रॉन है, 4 इलेक्ट्रॉन वैलेंस है, तर चार अधिक दहा, four plus ten is equal to fourteen. Carbon is present in which group, group number 14। ठीक है, एक और एग्जांपल देखते हैं नाइट्रोजन का, जिसके लिए Z is equal to 7।
इलेक्ट्रॉन डिस्ट्रीब्यूशन क्या हो जाएगा? टू कॉमा फाइव। तो इसका ग्रुप नंबर क्या होगा? ग्रुप नंबर होगा वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स है फाइव, है ना, फाइव प्लस टेन तो हो जाएगा पंद्रह, फिफ्टीन। नाइट्रोजन इज प्रेजेंट इन कौन सा ग्रुप? पंद्रह, ग्रुप नंबर फिफ्टीन, राइट। सगळ्या पी ब्लॉक एलिमेंटसाठी ही ट्रिक तुम्ही वापरू शकता। वैलेंस इलेक्ट्रॉन्समध्ये तुम्हाला दहा ऍड करायचे, बराबर। अब देखते हैं डी ब्लॉक का ट्रिक बच्चों। डी ब्लॉक के लिए देखो, डी ब्लॉक में क्या होता है, डी जो शेल होता है, डी सब शेल, वो होता है N minus one D. N मतलब लास्ट वाला जो शेल होता है, और एस जो होता है वो एन एस सब शेल होता है। इसलिए आपको यहाँ पे क्या करना है, N minus one D as well as S दोनों के बारे में इलेक्ट्रॉन्स उसमें ऐड करने हैं, राइट। तो कैसे करेंगे, एक एग्जांपल देखते हैं। एफ ई, एफ ई के लिए Z is equal to twenty six, तो इसका कॉन्फ़िगरेशन कैसे लिखते हैं वो सबसे पहले देखेंगे। तो ट्वेंटी सिक्स उसका एटॉमिक नंबर है, राइट। आयरन का एटॉमिक नंबर क्या है, ट्वेंटी सिक्स। तो इसका इलेक्ट्रॉन कॉन्फ़िगरेशन कैसे लिखेंगे, आर्गन कोर कंप्लीटेड लिखना है, मतलब आर्गन को बॉक्स में लिखना है स्क्वायर ब्रैकेट में। ट्वेंटी सिक्स में से छह जो है वो जाएगा थ्री डी में, ट्वेंटी सिक्स में जो छः है वो जाएगा थ्री डी में, और जो टू है वो जाएगा फोर एस में, टू है वो जाएगा फोर एस में, राइट। तो थ्री डी ये हो गया इसका एन माइनस वन डी और फोर एस हो गया इसका एन एस डी, राइट। तो इसमें उसका ग्रुप नंबर कैसे हो जाएगा बच्चों, group number will be equal to number of electrons in three D जो कि है छः plus number of electrons in four S जो कि है टू, मतलब ग्रुप नंबर हो गया आठ। तो आयरन का ग्रुप नंबर क्या हो गया यहाँ पे आठ। सभी डी ब्लॉक एलिमेंट्स का ग्रुप नंबर आप ये ट्रिक यूज करके फाइंड आउट कर सकते हैं, समझ गए। तो ये तीन ट्रिक हो गए ग्रुप नंबर फाइंड आउट करने के लिए for S block, P block and D block. अब बचता है कौन सा block, F block. F block के लिए कोई ट्रिक नहीं है, कुछ नहीं है, आपको सिर्फ ये चीज याद रखना है। एफ ब्लॉक एलिमेंट का, एफ ब्लॉक कोई भी, कोई भी element from the F block, उसका हमेशा ग्रुप नंबर रहता है तीन। Always group number is three for all F block elements. फक्त तीन नंबर लक्षात ठेवायचा आहे, कोणताही एफ ब्लॉकचा एलिमेंट आपल्याला आला म्हणजे लॅन्थॅनाइड्स आणि ॲक्टिनाइड्स मधला त्याचा ग्रुप नंबर तुम्ही काय लिहिणार आहात, तीन, राइट। तो आज हमने देखा सबसे पहला ट्रिक था पीरियड नंबर के लिए और बाकी तीन ट्रिक थे for group number of S block, P block and D block. और लास्ट में मैंने आपको बताया एफ ब्लॉक का ग्रुप नंबर हमेशा तीन होता है, राइट। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। ऐसे ही सिंपल ट्रिक्स और techniques we can learn for the modern periodic table henceforth. Thank you so much and all the best to you.